सूरज, धरती पर लाइफ को जन्म देने वाला स्टार। हमने बचपन में साइंस की किताबों में सूरज के बारे में बहुत कुछ पढ़ा है और उनमें से ही एक बात है कि लाइट को सूरज से अर्थ तक पहुंचने में आठ मिनट बीस सेकंड लगते हैं। पर अगर मैं कहूं कि लाइट को सूरज से धरती तक पहुंचने में आठ मिनट बीस सेकंड नहीं बल्कि डेढ़ लाख साल लगते हैं, तो क्या आप यकीन करोगे?
तो सारे मिलके हमको पागल बना रहे।
हाँ, ये बात सच है। sunlight को सन के कोर से उसकी सरफेस तक आने में ही डेढ़ लाख साल लग जाते हैं। फोटॉन्स सन के कोर में न्यूक्लियर रिएक्शन की वजह से बनते हैं और ये गामा रेज की फॉर्म में बाहर आते हैं। और जैसे जैसे ये फोटॉन्स सन के कोर से बाहर आते हैं, ये ट्रिलियंस ऑफ एटम्स से टकराते हैं, जिसे रैंडम वॉक भी कहते हैं, जैसे कोई भूल भुलैया हो। और इसी भूल भुलैया में फंसकर फोटोन को सिर्फ सन के कोर से उसकी सरफेस तक आने में ही डेढ़ लाख साल लग जाते हैं। और इसी यात्रा में ये अपनी एनर्जी लूज करते करते गामा रेज से कम एनर्जी वाली फॉर्म में आ जाते हैं, जैसे कि X rays, visible light, U V rays. और जैसे ही ये सरफेस से बाहर आते हैं तो इनके आगे और कोई ऑब्स्टिकल नहीं होता, खाली वैक्यूम होता है। इसलिए सन की सरफेस से अर्थ तक आने में ये सिर्फ आठ मिनट बीस सेकंड का वक्त लेते हैं।